पश्चिम बंगाल से दंग कर देने वाली खबर सामने आई है। आप सभी को बता दें, पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनके मंत्री जनता को लूटने में लगे हुए हैं। ये दावा हम नहीं बल्कि मीडिया रिपोर्ट्स कर रही है। यहाँ पर यह भी दावा किया जा रहा है कि उन्होंने भ्रष्टाचार के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। घोटाले पर घोटाले, प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने शिक्षक भर्ती घोटाले का खुलासा किया, जिसमें सरकार के दो मंत्री संलिप्त हैं। राज्य के शिक्षा राज्य मंत्री परेश चंद्र अधिकारी और उनकी बेटी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज हुई। इससे पहले ममता सरकार में कोयला घोटाला, पशु तस्करी घोटाला, शारदा चिटफंड घोटाला, रोजवैली घोटाला हुआ है। ममता बनर्जी सरकार ने लगता है कि घोटालों का बंगाल मॉडल बना दिया है। आप सभी को बता दें, शिक्षक भर्ती घोटाला और एसएससी भर्ती घोटाले को लेकर जो खबरें हैं, जहां प्रवर्तन निदेशालय ने शिक्षक भर्ती घोटाले में ममता सरकार में मंत्री पार्थ चटर्जी को गिरफ्तार किया और उनकी करीबी अर्पिता मुखर्जी को हिरासत में लिया, जिनके घर से करीब 20 करोड़ रुपए मिले हैं। कलकत्ता हाईकोर्ट के निर्देश पर ईडी की टीम ने पश्चिम बंगाल स्कूल सेवा आयोग भर्ती घोटाले के आरोपी पार्थ चटर्जी के घर पहुंची थी, जब यह कथित घोटाला हुआ था। तब चटर्जी राज्य के शिक्षा मंत्री थे। पार्थ चटर्जी अभी उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री हैं। इस घोटाले का सबसे बड़ा उदाहरण शिक्षा मंत्री राज्य मंत्री परेश चंद्र अधिकारी की बेटी अंकिता की नियुक्ति है। सतहत्तर वाले को छोड़ इकसठ नंबर वाले मंत्री की बेटी को नियुक्ति दे दी गई। मामले की शुरुआत साल 2018 में हुई थी। उस समय पार्थ चटर्जी ममता बनर्जी सरकार के शिक्षा मंत्री थे। तब कह सकते हैं 2002 में करीब 1002 ऐसे लोगों की नियुक्ति हुई जिन्होंने या तो परीक्षा नहीं नहीं दी या पास ही नहीं हुए। दूसरा यहाँ पर बात करें कोयला घोटाले की, तो आपको बता दें पश्चिम बंगाल में कोयला तस्करी मामले में करीब 1300 करोड़ की काली कमाई व उसका बड़ा हिस्सा राज्य के कुछ नामवर नेताओं तक पहुंचने का पता चला है। सीबीआई ने अपनी पहली चार्जशीट में किंगपिन अनूप मांझी सहित इकतालीस लोगों का जिक्र किया है। अनूप मांझी के साथ विनय मिश्रा, विकास मिश्रा, गुरुपद मांझी, जयदेव बर्मन के नाम और आठ गिरफ्तार ईसीएल के नाम हैं। सीबीआई और ईडी दोनों ने तृणमूल कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव अभिषेक बनर्जी, उनकी पत्नी रुजिरा बनर्जी से कोयला चोरी घोटाले में उनकी कथित संलिप्तता को लेकर पूछताछ की है। टीएमसी मंत्री मोलय घटक और टीएमसी विधायक सुशांत महतो को भी ईडी ने राष्ट्रीय राजधानी में तलब किया था। तो वहीं पशु तस्करी घोटाले की बात करें तो आपको बता दें, बांग्लादेश से लगी पश्चिम बंगाल की सीमा पर पशुधन गो तस्करी का धंधा बीस हजार करोड़ का बताया जाता है और इस रैकेट में नेता, अफसर, पुलिस, सुरक्षा बल आदि सब मिले हुए हैं। सीबीआई ने टीएमसी के बीरभूम जिलाध्यक्ष अनुब्रत मंडल से पशु तस्करी के मामले में करीब चार घंटे तक पूछताछ की।
अणुव्रत मंडल के बॉडीगार्ड साइगुल हुसैन को सीबीआई ने गिरफ्तार किया है। कलकत्ता उच्च न्यायालय के निर्देश पर सीबीआई ने इससे पहले 21 सितंबर 2020 को भारत बांग्लादेश सीमा पर अवैध तरीके से मवेशियों की तस्करी के मामले में कुछ लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया था। इसके बाद सीबीआई ने इस मामले के सरगना मोहम्मद इनामुल हक को नवंबर 2020 में नई दिल्ली से गिरफ्तार किया गया। फिर उसके बाद शारदा चिटफंड घोटाले को कौन भूल सकता है। शारदा चिटफंड मामला पश्चिम बंगाल का एक बड़ा घोटाला है। 2006 में सुदीप्त सेन ने शारदा ग्रुप की स्थापना की थी। उन्हें मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का करीबी बताया जाता है। चार साल में इस कंपनी ने करीब चालीस हजार करोड़ रुपए की कमाई की थी। करीब पच्चीस सौ करोड़ रुपए का घोटाला होने का अनुमान है। इस घोटाले में आपको बता दें किस तरीके से तृणमूल कांग्रेस से दो बार सांसद रहे कुणाल घोष और श्री सृंजय बोस, बंगाल के पूर्व डीजीपी रजत मजूमदार, फुटबॉल क्लब के देवव्रता सरकार को गिरफ्तार किया गया। शारदा घोटाले की जांच के लिए गठित एसआईटी टीम को लीड कर रहे राजीव कुमार पर यह आरोप लगे कि कुछ बड़े लोगों को बचाने के लिए जरूरी दस्तावेज के साथ छेड़छाड़ की गई थी। तो वहीं रोज वैली घोटाले का आपका जिक्र करें तो कलकत्ता की रोज वैली कंपनी ने चार सौ चौंसठ करोड़ रुपए का चिटफंड घोटाला किया। सीबीआई ने करोड़ों के चिटफंड घोटाले के सिलसिले में रोज वैली समूह प्रमुख गौतम कुंडू की पत्नी शुभ्रा कुंडू को शुक्रवार को गिरफ्तार किया। रोज वैली समूह ने हजारों लोगों को निवेश कर पर अच्छा लाभ देने का झांसा लेकर उनका धन कथित तौर पर हड़प लिया। सीबीआई के सूत्रों के अनुसार रोज वैली समूह ने इन योजनाओं के तहत निवेशकों से बारह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि एकत्र की है। तो वहीं पश्चिम बंगाल में 2016 में नारदा स्टिंग ऑपरेशन सामने आया। Narada sting operation Narada news के संस्थापक मैथ्यू सैमुअल ने पश्चिम बंगाल में दो साल से अधिक समय तक चलाया था। सैमुअल ने एक काल्पनिक कंपनी बनाई और कई टीएमसी मंत्रियों, सांसदों और नेताओं से मदद के लिए संपर्क किया। उनमें से कईयों को टीवी फुटेज में पैसे लेते हुए पाया गया। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा नारदा स्टिंग मामले के चार्जशीट में तृणमूल कांग्रेस के चार नेता फिरहाद हकीम, मदन मित्रा, सुब्रत मुखर्जी, शोभन चटर्जी का नाम शामिल है। तो ये वो घोटाले हैं जिसमें खुलकर नाम सामने आए, लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही है कि एक के बाद एक घोटाले तो हुए, लेकिन फिर भी ममता सरकार चलती नजर आ रही है पश्चिम बंगाल में। तो क्या अब समय आ चुका है इस्तीफा देने का? क्या विपक्षी पार्टियां इसको निशाना बनाती नजर आएंगी और क्या इस्तीफा तय होता नजर आएगा ममता बनर्जी का? ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। वैसे तो हमारा चैनल ना ही कोई दावा कर रहा है, ना ही कोई कयास लगा रहा है, बस जो घोटाले हैं उनको लेकर जनता का जो आक्रोश है, नेताओं का जो आक्रोश है, विपक्ष का जो आक्रोश है, वो यही कहता नजर आ रहा है कि ममता बनर्जी को इतने सारे घोटाले के बावजूद भी क्यों पद पर बैठा रखा है, उनका इस्तीफा होना चाहिए। ये बहुत बड़े सवाल हैं, इसका जवाब आप ही दीजिए तो ज़्यादा सही लगेगा। NEXT9NEWS रूम की रिपोर्ट।